हेलो फ्रेंड्स, हमें बार बार ये सवाल पूछा जाता है कि हम हमारी पीरियड्स को कैसे प्रीपोन कर सकते हैं या कैसे पोस्टपोन कर सकते हैं, क्योंकि हमारी इंडियन माइथोलॉजी में पीरियड्स के दौरान महिलाओं का मंदिर में जाना या पूजा करना वर्जित माना गया है। एज अ डॉक्टर हम इस चीज़ को एज अ साइंटिफिक तौर पे नहीं समझ पाए हैं कि आखिर ऐसा क्यों कहा गया है, बट जो रिचुअल्स हैं वो सारी लेडीज़ फॉलो करती आई हैं। तो कई बार उनके घर में कोई हवन होता है, कोई पूजा होती है, कोई त्यौहार होता है, कोई व्रत होता है, तो लेडीज़ चाहती हैं कि यदि उनके पीरियड्स उस टाइम पर आ रहे हैं तो या तो वो पोस्टपोन हो जाएं या प्रीपोन्ड हो जाएं। तो ऐसी स्थिति में आप क्या करें, कौन सी गोली ले सकती, कौन सी दवाई आप ले सकती हैं जिसके द्वारा आप पीरियड्स को आगे पीछे कर सकती हैं। तो मैं doctor Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, इस वीडियो में आपको इसी की जानकारी देने जा रही हूँ, तो बने रहिए हमारे साथ। सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि पीरियड्स को पहले या बाद में लाने के लिए हमें क्या करना होता है, क्या ये करना सही है, क्या हमें ये करना चाहिए या फिर उसे नॉर्मल टाइम पे ही आने देना चाहिए। जैसे ही आप कोई भी गोली दवाई का इस्तेमाल करती हैं और अपने साइकिल को डिस्टर्ब करती हैं तो डेफिनेटली आगे के साइकिल्स पे भी उसका प्रभाव पड़ता है। कई बार बहुत दर्द के साथ पीरियड आता है, कई बार आगे के पीरियड्स भी इरेगुलर हो जाते हैं, टाइम पे नहीं आते हैं। तो हम जल्दी से इस चीज़ की सलाह नहीं देते कि आप अपने पीरियड्स के साथ छेड़छाड़ कीजिए, जो नॉर्मल टाइम पे पीरियड आने हैं उनको आने देना चाहिए। लेकिन फिर भी यदि आपकी ऐसी कोई रिक्वायरमेंट है, कोई इमरजेंसी है कि आपके घर में कोई पूजा है, हवन है और फिर आपको पीरियड प्रीपोन या पोस्टपोन करने हैं, तो उसके लिए जो प्रोजेस्ट्रॉन की गोलियां आती हैं वो दी जाती हैं। जैसे ही प्रोजेस्ट्रॉन की गोलियां 3 से 5 दिन के लिए दी जाती हैं और वो गोली जब बंद की जाती है तो उसका विड्रॉल पीरियड आता है, यानी कि जैसे प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल बॉडी में नीचे आएगा तो पीरियड्स का आना शुरू हो जाता है। लेकिन कोई भी चीज़ स्पेसिफिक नहीं होती है, यानी कि हम ये नहीं कह सकते कि 5 दिन की गोली ली उसके नेक्स्ट डे पीरियड आ जाएगा या उसके अगले दिन पीरियड आएगा। जनरली 1 से 2 दिन के बाद पीरियड्स आ जाते हैं। तो इस तरीके से यदि आपके पीरियड्स आने वाले हैं और आपको उनको प्रीपोन करना है तो आप प्रोजेस्ट्रॉन वाली गोली 5 दिन तक ले सकती हैं और उसके अगले 1-2 दिन तक आप वेट कर सकती हैं और जैसे ही आपके पीरियड शुरू होते हैं तो वो आगे 3 से 5 दिन में ख़त्म हो जाएंगे। तो यानी कि ये तैयारी आपको अगर आप डेट से कम से कम 10 दिन पहले शुरू करनी पड़ेगी, तभी आप उस डेट से पहले फ्री हो पाएंगी। लेकिन यदि पीरियड्स आपके अभी आके ही गए हैं और अब आपको लग रहा है कि आपके अगले 15 दिन में या 20 दिन में पीरियड आने की संभावना है और उसी टाइम पर आपके कोई पूजा या हवन है या कोई फंक्शन है जिसको आप अटेंड करना चाहती हो और उसके दौरान आप नहीं चाहती कि आपके पीरियड्स आएँ, तो आपको ये periods postpone करने पड़ेंगे। तो ऐसी स्थिति में आप जो 21 दिन वाली कॉन्ट्रासेप्शन वाली पिल्स आती हैं, जैसे कि माला एन है, माला डी है, वो आप पहले दिन से या दूसरे दिन से या तीसरे दिन से जब भी आपको समझ में बैठता है कि अब हमें वो प्रोग्राम फिक्स हुआ है और हमें उसको हमारे पीरियड्स को पोस्टपोन करना है, तो आप उसी दिन से वो गोली को शुरू कर दीजिए। तो आप वो रेगुलर गोली जब तक लेते रहिए जब तक कि आपको पीरियड पोस्टपोन करने हैं। गोली को लेना शुरू करती हैं तो लगातार लेनी होती है, उसको बीच में ड्रॉप नहीं करना होता है। और यदि आप बीच में ड्रॉप करती हैं तो आपका बीच में पीरियड आ सकता है, इसलिए जब भी इस गोली को शुरू करती हैं तो उसको पूरा बराबर लेना होता है। रिमाइंडर आप मोबाइल में लगा के रखिए, सेम टाइम पर आप गोली लीजिए, आगे पीछे भी मत कीजिए, जिससे कि उसका इफ़ेक्ट बराबर बना रहे। और जब तक आपको पीरियड्स नहीं चाहिए तब तक वो गोली आपको लेते रहना पड़ेगी, क्योंकि जैसे आप उस गोली को बंद करेंगी उसके 1 से 2 दिन के बाद ब्लीडिंग शुरू हो जाएगी। तो इस तरीके से आप कंबाइंड पिल्स लेकर, यानी कि जिसमें ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन दोनों होते हैं, जैसे कि माला एन माला डी गोलियां होती हैं, वो लेके आप पीरियड को पोस्टपोन कर सकते हैं और केवल प्रोजेस्ट्रॉन की गोलियां लेकर आप पीरियड्स को प्रीपोन कर सकते हैं। लेकिन इन सब के साथ आपका साइकिल डिस्टर्ब होने का खतरा बना रहता है। जब भी पीरियड्स आते हैं कई बार पेनफुल भी आते हैं और ऐसी स्थिति में यदि कोई सेक्सुअली एक्टिव है तो प्रेगनेंसी होने की संभावनाएं भी रहती है। तो ये दिमाग में मना रखिए कि प्रेगनेंसी नहीं होगी, हम कोई गोलियां ले रहे हैं तो, इसलिए थोड़ा सा कॉशियस रहिए और जब तक बहुत ज़रूरी ना हो तब तक कोई भी गोली आप ना लें, ताकि आपकी पीरियड रेगुलरली आते रहें और उनमें किसी प्रकार का डिस्टर्बेंस क्रिएट ना हो। यदि इससे रिलेटेड और कोई सवाल है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के पूछ सकती हैं। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।